अस्सलाम वालेकुम, Dialogue with History के साथ मैं हूँ आयशा नूर। आज हमारा मौजू है ptv का क़याम और अरूज ज़वाल। इसके लिए मौजूद है आफ्ताब साहब और Faisal Sherjan साहब। सर, इसमें क्या हमारे लिए मसाइल रहे, किस किस ज़माने में, because ptv ने बहुत एराज देखे हैं, क्या वजह है कि ptv अपना मयार उस तरह से नहीं रख सका जो कि एक स्टेट फंडेड चैनल, एक स्टेट ओन्ड चैनल का एक मुकाम होता है?
पहली चीज़ जो है वो यही है कि हमें ये समझना है कि स्टेट ब्रॉडकास्टर या पब्लिक ब्रॉडकास्ट, स्टेट नहीं पब्लिक ब्रॉडकास्टर क्या होता है। पब्लिक ब्रॉडकास्टर का मकसद जो होता है वो पब्लिक का इंटरेस्ट होता है, उनके लिए तफरी भी मुहैया करना, इंफॉर्मेशन भी मुहैया करना, इतलात भी देना उनको, ये है असल पब्लिक ब्रॉडकास्टर का मकसद। और अगर हम pakistan television की हिस्ट्री को देखें तो इसकी शुरुआत होती है उन्नीस सौ चौंसठ में, और ये एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन सैयद वाजिद अली और उनके भाई, उन्होंने ये सेटअप किया था पहला स्टेशन लाहौर में, एन ई सी जापान की जो एक कंपनी है उनके साथ मिलके। लेकिन फिर स्टेट ने ये सोचा कि नहीं, ये जो है ये पब्लिक के उसमें ज़िम्मे में आता है, परव्यू में होना चाहिए, इसलिए फिर गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया और पहला स्टेशन जो है वो pakistan television का वो लाहौर से शुरू हुआ एक टेंट के नीचे शुरू हुआ।
और एक टेंट के नीचे इन्होंने काम शुरू, रेडियो pakistan, हम आपका न्यूक्लियर,
शुरुआत ऐसी ही होती है बिल्कुल। उसमें फिर क्योंकि आपके पास नर्सरी नहीं थी, कोई ट्रेनिंग के इंस्टीट्यूट्स नहीं थे, तो रेडियो pakistan के जो प्रोड्यूसर्स थे उनको लाया गया। तो उनमें आगा नासिर नुमाया नामों में से थे, वो आए वहाँ से रेडियो pakistan से, और उन्होंने फिर टीवी में काम करना शुरू किया। फिर गवर्नमेंट ने लोगों को ट्रेनिंग के लिए भेजना शुरू किया, जर्मनी भी भेजा, यूके भेजा बीबीसी के साथ ट्रेन होने के लिए। और पहली जो टीम थी ptv की वो बहुत ही वेल ट्रेन टीम थी, और वहाँ से ptv की शुरुआत जो है, अगर हम लेट सिक्सटीज़ में जाते हैं तो ड्रामा इंट्रोड्यूस होना शुरू हुआ और तफरीही प्रोग्राम्स आने शुरू हुए, डिस्कशन प्रोग्राम आने शुरू हुए, क्विज़ प्रोग्राम्स बनने शुरू हुए और उस तरह वो चलता गया। उसके बाद आता है वो पीरियड जो आफ्ताब साहब का बहुत ही फेवरेट है और असलम अज़हर का पीरियड आता है, जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने असलम अज़हर जो कि बहुत ही बड़े जो कहते हैं ना सपोर्टर थे पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग के, उनको लाया गया।
हाँ, शानदार आदमी, शानदार आदमी,
या तो आप हमेशा कहते हैं कि वो शख्स का नाम नहीं है, वो एक नज़रिया का नाम है अंदर।
वो एक इदारे का एक नज़रिए का नाम है। कितनी खूबसूरत बात उन्होंने की कि पब्लिक ब्रॉडकास्टर का मतलब पैसा कमाना नहीं है।
बिल्कुल एब्सोल्युटली
मैं तो हमेशा मिसाल देता होता हूँ कि बहुत बड़ा इदारा पंजाब यूनिवर्सिटी को आप केटरिंग कंपनी बना दें, गवर्नमेंट कॉलेज को आप शादी हॉल बना दें कि जी पैसा तो बड़ा कमाएंगे, तो स्टूडेंट्स एक साइड पे हो जाएं।
कमाएंगे।
शाम के फंक्शंस में बुखारी ऑडिटोरियम में शादी हो रही है और ओवल में एक इशाइया हो रहा है जो कोई पंजाब का कोई वज़ीर तालीम टाइप कैरेक्टर वो दे रहा है। तो ये बिल्कुल यही हशर ptv का कर दिया गया। हम अक्सर रोना रोते हैं ये कि आखिर क्या वजह है कि हम अपने अवाम तक एजुकेशन का, फॉर्मेशन का, स्कूलिंग का वो एलिमेंट पहुंचा क्यों नहीं सके? बड़े ही अफसोस से कहना पड़ता है कि आज भी अगर थोड़ा सा शायबा ट्रैफिक की तालीम का, ट्रैफिक की तालीम का अवाम तक पहुंचा तो वही है जो ptv जिसकी पैरोडी हुआ करती थी, ये है मुड़ने का सही तरीका, लेकिन है वही।
बिल्कुल। हाँ। सही तरीका। बिल्कुल ऐसे ही था।
काफ़ी कैंपेन्स थी इस तरह ptv की
बिल्कुल।
जी
पुरानी, देखिए अच्छी बात, और वो इस तरह की कई चीज़ें थी जो आपको
अगर ये सिलसिला रहता तो ptv हमें बताता कि कमबख्तो बिरयानी की प्लेट पर मत लुढ़का करो, अपनी बारी पे बोला करो, कतार में खड़े होना सीखो, चढ़ते सूरज को सलामियां मत दिया करो। ये सारी चीज़ें एजुकेट करता है। हम कहते हैं ना जी नॉर्वे में कैसे इतने सियाने लोग हैं, वो भी तो हम जैसे हैं। अमेरिका के फाउंडर्स में से बहुत से ऐसे हैं जो क्रिमिनल बैकग्राउंड रखने वाले लोग, तो इतने शानदार कैसे हो गए? मीडिया ने आपको सिर्फ इन्फॉर्म ही नहीं किया, आपको एजुकेट भी किया है। आपका ड्रामा तिरासी चौरासी बयासी, धूप किनारे तन्हाइयां, खुदा की बस्ती, इसका कोई मोल नहीं। झोंक सियाल का, वारिस का, दहलीज का, समुंदर का, इसका कोई मोल ही नहीं।
वारिस झोंक सियाल।
ये ऐसे ऐसे शानदार ड्रामे थे। आखिरी चट्टान बहुत लाजवाब काम थे। कसवट्टी, जिसे कसौटी कहने पर मुसर रहा ptv.
बट ये कुरैशपुर ने कैसे करेक्ट नहीं किया?
और दिलचस्प बात, सवाल ये पैदा होता है जो भी आपने कहा कि कुरैशपुर जैसा एक सियाना शख्स और इफ्तिखार आरिफ, उबैदुल्लाह बेग, इतने सियाने अहले ज़बान, इन्होंने इजाज़त कैसे दे दी इसको?
इफ्तिखार आरिफ, हाँ बिल्कुल, या या
दिलचस्प बात यह है कि कसवट्टी पंजाबी का लफ्ज़ है।
ओई शाबाश।
It came from Sanskrit, कस रगड़ना और वट्टी पत्थर।
हाँ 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 वटी ठीक है।
अगर ये उर्दू होती, <laughs> खालिस उर्दू, तो ये कैसे हो सकता है कि उनकी नाक तले ये सब कुछ होता है? ये बड़े लोग हैं, हमने इनसे बहुत कुछ सीखा है। तो ये सारा सिलसिला बेहतरीन चल रहा था उस वक्त तक। पाकिस्तानी टेलीविज़न के प्रोग्राम्स, ड्रामा, ये आसमान पे था। और हमने इवन इंग्लैंड के साथ पहला क्रिकेट मैच जो 77 78, वरना हम सुना करते थे लाइव ब्रॉडकास्ट क्या होती, सब कुछ शुरू हो गया।
हाँ वो ब्रॉडकास्ट हुआ बिल्कुल।
तो ये था इसका नुक्ता कमाल। अब जवाल कहाँ से शुरू हुआ? जिस दिन से किसी कमबख्त ने ये कह दिया भी आपको सेल्फ सफिशेंट होना है, आप पैसा कमाएं, तो फिर पैसा कमाने की तो वो मशीन था। उसने फिर धड़ा धड़, ये नहीं देखा लक्कड़ है, ये नहीं देखा पत्थर है, हर चीज़ हजम करते गए। और आखिरकार वो जो उसका एक एलिमेंट था मादरे इल्मी का, एक ट्यूटर का, एक टीचर, ट्यूटोरियल्स हैं एक तरह के, कि आपको तमीज़ बताई जाती।
हाँ सही।
देखिए हम आज कॉमेडी करते हैं, कैसी फक्कड़ बना है उसमें। क्यों? थ्रेशोल्ड इतना हाई हो गया। ptv ने थ्रेशोल्ड नीचे रखा हुआ था।
नीचे रखा,
हमें हल्की सी बात पे भी तबस्सुम कम अज़ कम आता था, मुस्कुराहट आती थी।
बिल्कुल बिल्कुल,
फिफ्टी फिफ्टी पे हम हिलेरियसली हंसते भी थे। लेकिन जब जी आपने कंपटीशन शुरू कर दिया, जब आपने खुली छुट्टी दी आपके टीवी को, <laughs> एनटीएम, एनटीएम के मूजिद जो लाने वालों में से, फोर फादर्स में से एक मौसूफ थे।
वो लाउडनेस नहीं थी, वो
अब उधर लगा हुआ है चांद ग्रहण। चांद ग्रहण में एक फिक्रा ऐसा कि साईं मैं तो तो के पैरां दी जुत्ती हाँ। अब ये ptv पे चलने वाला फिक्रा नहीं था।
चल ही नहीं सकता था।
Faryal Gohar saying this to Shafi Mohammad, उसने तो ग्लैमराइज कर दिया, और वो भी सराइकी में कह रही थी तो के पैरां दी जुत्तियां। और इधर ptv पे आलम यह था कि अच्छी तरह आपको याद है, हम इंटरफ्लो में होते थे और हमारा अकाउंट था पोलका, पोलका आइसक्रीम।
या बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, वो इट वाज बॉट, वॉल्स ने खरीद
मेरा ख्याल अब तो खत्म हो गई है पोलका आइसक्रीम, वॉल्स
वॉल्स,
ली ना।
ने कहा।
वॉल्स।
तो पोलका का इश्तार और खालिद गयास साहब, उन्होंने बुला के हमें कहा जी इसके ऊपर देख लीजिएगा पाबंदी लग जाएगी, क्योंकि ये एक, हम परेशान थे क्या चीज़ है जिस पर पाबंदी। कि ये जो लड़की घूमते हुए चुटकी में जाती है ना, ये बड़ी इरोटिक है।
<laughs>
वो यार चुटकी इरोटिक कैसे हो सकती है, पहले तो ये बताओ कि आपको मुंह से कोई हरकत करती हो, कोई सीटी में।
ये बहुत अजीब सोच थी, बहुत अजीब सोच थी।
हाँ ये नहीं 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 देखें ऊपर बैठे ज़ियाउल हक की हुकूमत है तो मैं तो सोच भी नहीं सकता, मेरी तो नौकरी, जिस तरह वो बोलते थे कि मेरी तो नौकरी का सवाल है, तो हम फिर पोलका जाते, उन्हें तरला करते कि भाई चेंज करो।
<laughs>
उन्होंने कहा जी हम चेंज नहीं करते, हम फिल्म ही रोक देते हैं, ड्रॉप कर। यानी आलम यह है कि ptv का प्रोटोकॉल कहता है कि अगर आपने छुरा घोंपना है तो आप बाहर नहीं निकालेंगे क्योंकि उसके साथ खून लगा होगा, और आप दिखा रहे थे तड़ातड़ फायरिंग, तो फिर हम कैसे पीछे ना रहते।
हाँ। <laughs>
हमारा जो हशर हुआ वो बिल्कुल समझ आती है बात।
हर मीडियम को अपने हिसाब से देखना चाहिए। टेलीविज़न का मीडियम जो है ना, इसे कहते हैं डम मीडियम, ये इडियट बॉक्स है, ठीक है ना। हाँ, इसका इसका नाम इस्तेमाल होता है, इडियट बॉक्स है।
इडियट बॉक्स इसका नाम है, इडियट।
इसमें कोई हाई इंटेलेक्ट की ज़रूरत नहीं होती। आपने हर चीज़ को जो है सिंप्लीफाई करके पेश करना होता है, क्योंकि आप मास मीडियम हैं। हर किस्म का बंदा जो है वो इसको देखता है, हर किस्म के लोग इसको देखते हैं, घरों में देखते हैं, बच्चे देखते हैं, बड़े देखते हैं, पढ़े लिखे देखते हैं, जो नहीं पढ़े लिखे वो भी देखते हैं। यही इस मीडियम की खूबसूरती भी है।
एफएसजे, इस कमर्शियल दौड़ में एनटीएम का क्या किरदार रहा है?
देखिए, एनटीएम शुरू हुआ 1990 में, ठीक है ना, और वो एक प्राइवेट इदारा, ठीक है ना, शालीमार भी एक प्राइवेट इदारा और एनटीएम वो भी प्राइवेट इदारा। और एनटीएम का काम था प्रोग्रामिंग बनाना और उसकी मार्केटिंग करना, ये उसका मकसद था। तो जब मार्केटिंग का मकसद उसका था, उसका पब्लिक ब्रॉडकास्ट का मकसद नहीं था। उसने पब्लिक के लिए तफरी मुहैया करनी थी, उनका इंटरेस्ट उस सच नहीं देखना था जो ptv का काम था। तो प्रेशर तो पड़ा ptv पे।
और सच्ची बात बताऊं तो हमारे शुरू के ड्रामे जो हैं वो सारे ptv के प्रोड्यूसर्स ही बनाते थे, नाम नाम बदल के, कभी किसी बीवी के नाम पे, कभी किसी बेटी के नाम पे, तो वो मून लाइटिंग करते थे, आज़ादी मिल गई।
आज़ादी मिल गई ना, खुली, मतलब खुली छुट्टी मिल गई। देखे वही असगर नदीम सैयद उधर ड्रामा बना रहे थे, जब उन्होंने चांद ग्रहण बनाया,
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा उसमें डिफरेंस था।
गुलाम गर्दिश बनाया, तो बात कहाँ से कहाँ पहुंच गई।
हाँ, क्योंकि सेंसर पैरामीटर्स चेंज हो गए, क्योंकि प्राइवेट नेटवर्क था तो उसमें सेंसर जो है था वो उतना स्ट्रिक्ट नहीं था जितना ptv का था। और ptv एक दौर से गुजर चुका था, जो उस दौर में ptv पे बहुत ज़्यादा जो है ना रिस्ट्रिक्शंस थी।
मेरा अपना ड्रामा रुक गया था, नकाब, नका, नकाब को चलने नहीं दिया जा रहा था कि जी इसमें तो वायलेंस बड़ी।
हाँ, नकाब मुझे याद है। हाँ, वैसे आप हमेशा से ऐसे ही काम करते हैं <laughs> जो
सर अब एक बंदे ने पीछे से उसको फायर मारना है, हाथ में उसके हथियार जो है वो सेवन एम एम है, तो ये कैसे हो सकता है कि फ्रंटल शॉट से गोली यहां से ना निकालूं मैं?
हाँ
अब खालिद गयास जो मर्जी का है, मैंने तो निकाल ली, मैंने कहा जी मैंने तो बना दिया, डब्बे में रखना है। तो फिर अल्लाह ने करम किया, फिर वो
वक्त आएगा। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जितनी सख्तियां थीं ज़ियाउल हक के वक्त में, ptv ने सबसे अच्छा काम अपना उसी वक्त में किया। क्रिएटिविटी जो है ना उस वक्त भी आई। फिफ्टी फिफ्टी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है उसका, जो फिफ्टी फिफ्टी, हाँ
जी जी उसकी एक वजह भी है, उसकी वजह भी है। वजह क्या है कि जब आपको अल्लाह ताला बसारत नहीं ना देता तो समात बहुत आला दे देता। ये निज़ाम है कुदरत का।
हाँ, निज़ाम कुदरत,
जब आपके हाथ काम नहीं करते तो पैर बहुत अच्छा काम करते हैं। जब आपकी आज़ादी सल्ब हो रही हो तो आप तख्लीक को, क्रिएटिविटी, फिर शुएब मंसूर ने वो कर दिखाया।
बिल्कुल,
शुएब मंसूर ने नहीं, अनवर मकसूद जैसों ने, बहुत सारों ने, अशफाक साहब ने बहुत कुछ कर दिखाया।
हाँ बिल्कुल, ये सब, हाँ सब
इनका बहुत बड़ा किरदार है इस काम में।
एफ एस जे क्रिएटिविटी तो आज भी बहुत है, ड्रामा बेहतरीन आज भी बन रहा है pakistan में, और इसकी गवाही मेरा ख्याल है बहुत सारे और इंडस्ट्रीज़ भी दे रही हैं कि जो pakistan का ड्रामा है वैसा ड्रामा हम नहीं बना पा रहे, जिस तरह इंडिया खुद कहता है कि वो नहीं।
एक्सक्यूज मी, मैं मैं, मैं एतरा
ना, ये मैं भी डिसएग्री करूँगा।
ये मैं आपको बता रही हूँ, ये उनके बहुत
<laughs> यही ना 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 ना
क्रिएटिविटी, पॉपुलैरिटी भाई
सीनियर उनके एक्टर्स ये बात कह रहे हैं।
ना ना ना,
कमाल है, पॉपुलैरिटी और चीज़ है, क्रिएटिविटी एक बिल्कुल ही डिफरेंट। मैं तो उस दिन घी के चिराग जलाऊंगा अगर pakistan में क्रिएटिविटी शुरू होगी। यहाँ पर अच्छा ड्रामा बने मेरे हिसाब से कोई पच्चीस साल हो गए।
अच्छे ड्रामे की बात हो रही है।
आपका आज का जो ड्रामा है ना वो डाइजेस्ट है। ये सारे राइटर्स डाइजेस्ट राइटर्स हैं जो नहीं, अच्छा, अच्छे का मतलब क्या है?
अच्छा, अच्छा तो है ना, आप ये तो मानते हैं अच्छा था।
फॉलोअर्स हर एक को मिल जाते हैं। Readers Digest is such a popular digest in the world.
या एब्सोल्युटली,
Sputnik बड़ा पॉपुलर है वो।
बिल्कुल,
फिर सब रंग आदिल ज़ादा, शकील आदिल ज़ादा, मैंने चंद दिन पहले भी उनका तज़किरा किया था।
या शकील आदिल दादा है बहुत।
ये बड़े बाकमाल लोग हैं, लेकिन this is not literature, this is graffiti.
ये एक ख़ास मुद्दत के लिए और एक ख़ास तबके के लिए होता है।
और इसमें बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है इंडिया का। जो इंडियन सोप आना शुरू हुआ ना, जब स्टार प्लस आना शुरू हुआ और उस पर सोप आना शुरू हुआ, तो हमारा ड्रामा जो है वो भूल गया अपने आप को। आप आप डाइवर्सिटी देखें, जो हमारी पहले ptv के ड्रामों की डाइवर्सिटी होती थी, अब वन डायमेंशनल है, सब कुछ वन डायमेंशनल है।
हमारा ड्रामा लिटरेचर होता था।
वो ही एक मजलूम औरत पे हमने सारा ड्रामा बनाना शुरू कर दिया।
तलाक़ें कितनी हुई हैं इस ड्रामे में, कोई इंसेस्ट्रस कोई रिलेशन का कोई शाइबा नज़र आता है कभी कहीं इनफिडेलिटी?
ये सारी चीज़ें हमें सोचने की ज़रूरत है।
हम इसके बगैर गुजारा किया करते थे भाई, इसकी तो इजाजत ही नहीं थी, भुट्टो नहीं देता था, ज़ियाउल हक तो बहुत दूर की बात है।
देखिए सब
लेकिन सर अगर आज आप इसके बारे में इस तरह की जो आपके ज़माने की कहानियाँ थी वो कोई भी नहीं देखेगा।
अब नहीं देखेगा। She is right,
अच्छा,
आप उसमें आपने
यहां मैं एग्री कर, क्यों आपने थ्रेशोल्ड यहां पे कर दिया।
मैं अभी भी समझता हूँ कि क्लासिक ड्रामा जो है वो अच्छा बना हो, उसमें आज भी जान है, ठीक है ना।
जी जी
ये ठीक है, ये सात मसालों की चाट बिक रही है, जिसे हम कहते हैं जी पाकिस्तानी।
जी जी।
आजकल जो ड्रामा बन रहा है सात मसालों की चाट बन रही है, उसमें वो एलिमेंट्स नहीं हैं जो सोशल कॉन्टेक्स्ट के होते हैं।
ये देखें सर, अर्तुगरुल है, क्या प्रोडक्शन उसकी, शानदार प्रोडक्शन है।
हाँ,
इसी तरह ऑटोमन अंपायर, बहुत खूबसूरत उसकी प्रोडक्शन है, लेकिन जस्ट इमेजिन उसके मुकाबले पे चले जाए, हमें साथ रेफरेंस देना पड़ेगा।
मिनी सीरीज, हाँ हाँ बिल्कुल,
अच्छा वकील होता ही वो जो साथ रेफरेंस से बात करे। आप सेक्रेड गेम्स देख रहे हैं, pathetic production, miserable story.
या या But Pakistan में it's it's being watched
या
क्यों? Not only in Pakistan, it was very popular even in India, it was very popular only the first season, never since then.
yes
एक तो पहली दफा उर्दू में इतना मुंह फाड़ के गाली दी गई और इस तवातर से दी गई कि लोगों ने कहा यार ये क्या नई चीज आ गई है भाई।
ना, बिल्कुल
एक चीज वल्गैरिटी, ऑब्सेनिटी, अब्यूसिव लैंग्वेज, ये सारी चीजें अपनी जगह पर, साथ ही नवाजुद्दीन सिद्दीकी की बहुत अच्छी performance and rest of the artist they were very good.
या
कहीं मुझे आप एक शॉट बता दें, जस्ट वन शॉट, मिसाल के तौर पे कोई एक शॉट, आप भी स्टूडेंट हैं, ये आपका फील्ड, आप वलायत से पढ़ के आई हैं, ये सारा कुछ, मुझे एक शॉट बताइए अर्तुगरुल के लेवल का इस पूरे के पूरे सीजन में, एक शॉट
नहीं मिलेगा,
आपको नहीं मिलेगा, ना इंडोर मिलेगा ना आउटडोर मिलेगा। नंबर टू, डायलॉग बता दें, कोई एक डायलॉग जो अमजद इस्लाम अमजद के लेवल का, अशफाक अहमद के लेवल का, असगर नदीम सैयद के, हसीना मोइन के, नूरुल हुदा शाह के लेवल का आधा डायलॉग सुना दे, मैं गुफ्तगू बंद कर देता।
एक ही है, एक त्रिवेदी बचेगा।
हाँ, एक त्रिवेदी, यानी एक त्रिवेदी बचेगा वो कमबख्त, वो ऐसी चीज मैं बार बार कह रहा हूँ।
<laughs>
इसमें से जैसे हमारे वो रिसर्चर के बारे में हनी अलबेला वगैरह शरारतें करते हैं ना, उमर जावेद के बारे में, कहते हाथ बांध लो, इनको बोलिया नहीं जाना, इसकी गालियां निकाल लो, टके का ड्रामा नहीं है।
फैसल साहब, ये कंपैरिजन ज़रा हमें थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें कि बीबीसी को अगर आप देखें, वो भी तो एक न्यूज़ चैनल है और इतना वाइड स्प्रेड उसने हर जगह वो ऑपरेट करा है, और हमने अपने ptv को, ptv वर्ल्ड, ptv स्पोर्ट्स, हर चीज़ में हमने सेग्रीगेट किया है, लेकिन हम फिर भी इतने छोटे लेवल पे उस मयार पे नहीं पहुंच पा रहे?
देखिए, उसकी वजह है बीबीसी,
उनके पास कोई इश्तिहारात भी नहीं है, हमारे पास इश्तिहार भी धड़ाधड़ चलते हैं, क्या वजह है?
बीबीसी देखें 1936 में शुरू हुआ और एक चार्टर के अंडर वो शुरू किया गया और उसको इंडिपेंडेंस दी गई, ठीक है ना। वो बहुत इंडिपेंडेंट है, गवर्नमेंट की पॉलिसी या नेशनल पॉलिसी को ज़रूर फॉलो करता है और उसने रोल भी प्ले किया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बीबीसी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया to keep morale high, to also influence occupied territories जो थी यूरोप की, उसमें उनका रोल ये भी था कि सेडिशन में भी उनका रोल था, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें की। वी मस्ट अंडरस्टैंड, इंफॉर्मेशन हमेशा वेपनाइज की जाती है और करते हैं लोग, ठीक है ना। तो ये समझने की ज़रूरत है। BBC as a public broadcaster, उसको कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ी कि वो कमर्शलाइज हो। उसकी क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी थी कि आज भी दुनिया भर से डिफरेंट टीवी चैनल जो हैं बीबीसी से प्रोग्रामिंग खरीदते हैं। वो सिर्फ अपने आर्काइव से इतने पैसे निकालता है कि उसको ज़रूरत ही नहीं है उसको, ठीक है ना।
छोटी सी फुटेज।
तीस सेकंड, साठ सेकंड, डेढ़ मिनट, दो मिनट के एक क्लिप जो है ना वो हज़ारों डॉलर्स में उसका बिकता है और बार बार बिकता है। हमने वो काम किया नहीं, हमने एज ए पब्लिक ब्रॉड, देखिए हमारा रोमांस जो है ना, जो हमने देखा हुआ है ptv, वो बिल्कुल ptv डिफरेंट था। मैंने जल तरंग सुनी हुई है ptv पे, मैंने रोशन आरा बेगम को सुना हुआ है ptv पे, हमने बड़े बड़े आर्टिस्ट पठाने खान यावर की गुफ्तगू सुनी है,
मैंने यावर हयात की गुफ्तगू सुनी हुई है, मैंने दिलदार परवेज भट्टी के साथ गपशप की हुई है उन गुलाम गर्दिशों में।
बिल्कुल।
ऐसे ऐसे बाकमाल लोग थे, मुन्नू भाई थे।
और हमें ये भी समझने की जरूरत है कि कल्चरल इन्वेजन जो है ना वो सबसे इंसीडियस और ख़तरनाक इन्वेजन है और हम उसका शिकार हैं।
और एफएसजे यहाँ पर अकल के अंधों को हर जगह बैठे हुए हैं टॉप पे, इन्हें पता ही नहीं कि फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर एक चीज़ थी जिसमें बुरी तरह हम पिटे, अब हाइब्रिड में जा चुके हैं और इन्हें कोई अंदाज़ा नहीं कि इनके पास वेपनरी ही नहीं है। मैंने चंद दिन पहले एक दो बड़े सीनियर लोगों को, ये हम तो शोर मचाने वालों में से हैं कि भाई अब भी वक्त है, देख लो कि आपके पास वो वेपनरी ही नहीं है कि जिसके साथ आप प्रोपेगेंडा, आपकी विलिफिकेशन हो रही है, आप उसको एनकाउंटर कर सकें। आपके पास ptv था, एक बहुत तगड़ा हथियार था। इवन ये जो प्राइवेट इदारे हैं, आप सेडिशन की इजाज़त तो नहीं दे सकते ना, कोई एजेंडा एंटी स्टेट तो नहीं ना हो सकता, लेकिन यहाँ को पूछने वाला ही नहीं है।
ये भी नहीं कर रहे
सेडिशियस मवाद है जो चलता है
और उसको फ्रीडम ऑफ स्पीच के ज़िम्मे में ले आते हैं कि जी
और तुम्हें पता ही नहीं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है क्या।
पता ही नहीं कि क्या होता है। एब्सोल्यूट।
बीबीसी से सीखो, बीबीसी से, अपना मुल्क पहले है और फिर बाद में, किसी को पता ही नहीं। ये चंद दिन पहले ये कर्नल की बीवी, एक बड़ा मशहूर एक सिलसिला हुआ, उसके साथ वो धोया इंडियन मीडिया ने आपको, और अभी तक धो रहा है। हम क्या कर रहे हैं, उसको मजीद हवा दे रहे हैं।
स्पेकुलेशन करते हैं उस पर, मसाला ढूंढते हैं उसमें, उसमें मसाला डालने की कोशिश करते हैं, वहाँ से जो है उनका जो नैरेटिव है वो और स्ट्रेंथन होता
ये तो जो कर रहे हैं जाहिल हैं, लेकिन जो ऊपर बैठे हैं, जो इनको कंट्रोल कर सकते थे, वो मुजरिम हैं, वो क्रिमिनल हैं कि जो एक लाइन देने वाले लोग जो समझाने वाले, और समझाने का तरीका होता है मोहब्बत से, बाजू में रोड़ कर तो ज़ियाउल हक समझा सकता था, अब किसी ने नहीं समझना। प्यार से मोहब्बत से रिक्वेस्ट करके कि भाई आपका नेशनल इंटरेस्ट क्या कहता है, ये बात करने की नहीं है।
ये आफ्ताब आज की जो गुफ्तगू है, ठीक है ना, मुझे इससे अंदाज़ा ये हुआ कि ज़रूरी नहीं कि हर दफ़ा हम हिस्ट्री में जो है बादशाहों की, सल्तनत की, ठीक है ना, कॉन्क्वेस्ट की बात करें, इदारों की भी हिस्ट्री जो है वो बहुत ज़रूरी है और हमें समझने की ज़रूरत है कि हमने अपने इदारों के साथ किया क्या।
जी जी, इदारे यस, ये जब किया क्या है, मैं तो इसके ऊपर सर एक काम करना चाह रहा था, बड़ा शानदार मौका था, एक प्लंडर ऑफ pakistan. ये छोड़ें अर्तुगरुल को, पहले प्लंडर ऑफ pakistan तो बताया ना कि pakistan के साथ हुआ क्या डे वन से।
एब्सोल्युटली,
लेकिन इंटेलेक्चुअल नमनेस का ये आलम है कि हजार मर्तबा बीन बजाने के बावजूद किसी को ख्याल ही नहीं आया कि इसके ऊपर बहुत कुछ होने वाला है, ये कुछ करो। आप रेलवे से शुरू करें, एक गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट कंपनी होती थी,
बिल्कुल, जी टी एस, मैं उसमें ट्रैवल कर चुका हूँ।
जी मैं भी कर चुका हूं।
हाँ।
फिर पास्को एक इदारा था, शिपिंग कारपोरेशन है, फिर आपके बेशुमार प्रोग्रेसिव पेपर्स होता था, पीआईए है, बड़े इदारे हैं, इनकी तारीख है, बड़ी दिलचस्प है, हम इन पर भी बात करेंगे किसी दिन इंशाअल्लाह।
नाज़रीन, ये था आज का Dialogue with History. इंशाल्लाह अगली एपिसोड के साथ फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।